हेलो फ्रेंड्स, आज हम हिंदी पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग 2 से लिया गया कड़बक कविता के बारे में व्याख्या करेंगे। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल्स को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें। तो दोस्तों चलते हैं कड़बक कविता की ओर। कड़बक कविता malik muhammad jayasi के द्वारा लिखी गई है। malik muhammad jayasi का जन्म सन 1492 ईस्वी में हुआ था और ये भक्ति काल के कवि थे। कवि अपने पहली पंक्ति में कहते हैं, एक नयन कवि मोहम्मद गुनी, सोई विमोहा जई कवि सुनी। malik muhammad jayasi कहते हैं कि एक नयन के होते हुए भी जायसी गुनी गुणवान है। गुनी का मतलब गुणवान। कवि कहते हैं कि उनके एक आँख है, नयन मतलब आँख होता है दोस्तों। एक आँख के होते हुए भी वे इतने गुणवान हैं कि जो भी उनकी व्याख्या को सुनता है, जो भी उनकी रचना को सुनता है, उनकी व्याख्या और उनकी रचना को सुनता है, वो मोहित हो जाता है, उनके मन उत्साहित हो जाते हैं, उनसे प्रेरणा मिलती है, वो कह रहे हैं। दूसरी पंक्ति में कवि मोहम्मद कहते हैं, चांद जैसे जग विधि अवतारा, दीन कलंक किन्ह उजियाला, जग सुझा एक ही नयनहा, उब सुख अस नख तनहा माहा। इस पंक्ति में कवि मोहम्मद जायसी कहते हैं कि ईश्वर ने उन्हें चंद्रमा की तरह इस धरती पर उतारा, लेकिन जैसे चंद्रमा में कमी है वैसे ही कवि में भी, फिर भी कवि चंद्रमा की तरह अपने काव्य प्रकाश पूरे संसार में फैला रहे हैं। कवि कहते हैं कि जिस तरह चंद्रमा की तरह इस धरती में उतरा है, चंद्रमा यानी कि इस धरती पे है, चंद्रमा में भी कुछ कमी है, चंद्रमा में भी दाग है, उसी प्रकार कवि के भी एक आँख नहीं है, नैनन है, एक आँख के हैं। तो कवि भी अपने प्रकाश को पूरे संसार में फैला रहे हैं। जिस प्रकार चंद्रमा अपने पूरे संसार में फैला रही है प्रकाश को, उसी प्रकार कवि मोहम्मद जायसी भी अपने प्रकाश को काव्य रचना से पूरे संसार में फैला रहे हैं। जिस प्रकार अकेले शुक्र नक्षत्र के बीच उदित है, उसी प्रकार कवि ने भी अपनी एक ही आँख से इस दुनिया को भली भांति समझ लिया है। भली भांति समझ लिया मतलब कि जिस प्रकार शुक्र तारा, शुक्र जो एक नक्षत्र होते हैं, अपने बीच उदित होती है, एक अलग ही प्रकाश होता है उनमें, उसी प्रकार कवि ने भी अपनी एक ही आँख से सारी दुनिया को समझ लिया, सारी दुनिया के वो बारे में जानते हैं। उनकी जो काव्य रचना है वो उनके माध्यम से जाने हैं कि वो कैसे भली भांति समझते हैं, क्या जानते हैं, वो सब के बारे में जानते हैं। अगली पंक्ति में कवि कहते हैं, जौ लही अम्बही डाव न होई, तौ लही सुगंध बसाई न सोई। जौ लही अम्बही डाव न होई का मतलब है, कवि मोहम्मद यहाँ कहते हैं कि जब तक आम में नुकीली डाव नहीं होती, मतलब कि जब आम का मौसम आता है तो आम में डाब लगती है, मंजरी लगती है। डाब को ही हम लोग मंजरी भी कहते हैं, मांजर भी कहते हैं। तो डाब नहीं लगती, मंजरी नहीं लगती, तब तक आम में सुगंध नहीं होती है। जब आम में मंजरी लगती है, आम के पौधे में मंजरी लगती है, तब उसमें सुगंध आती है, उसमें फल लगते हैं, उसमें फूल लगते हैं। वही कह रहा है कि जब तक आम में डाब नहीं आती तो लही सुगंध न बसाई न सोई, तब तक उसमें सुगंध नहीं होती है। अगली पंक्ति में कवि कहते हैं कि न समुद्र पानी जो खारा, तो अति भई असुज अपारा। कि न समुद्र पानी जो खारा, कहने के मतलब हुआ कि इसमें malik muhammad jayasi कहते हैं कि जब तक समुद्र का पानी खारा है, समुद्र का पानी खारा है कहने के मतलब हुआ कि समुद्र जो है हमारा खारा है, नमकीन है। यदि वो समुद्र का पानी मीठा होता तो वो इतना असुज और अपार नहीं होता। तो अति भयल असुज अपार। असुज कहने का मतलब हुआ कि वो इतना इसलिए असुज नहीं होता कि कोई उसको समझ नहीं पाता, असुज नहीं कर पाता, और अपार तभी तो वो इतना अपार है कि वो इतने विशाल घने क्षेत्र में फैला है। चलते हैं अगले पंक्ति की ओर। अगले पंक्ति में कवि मोहम्मद जायसी कहते हैं, जो सुमेरु तिरछुर विनाशा, भाग कंचन गिरी लग आकाशा। जो सुमेरु तिरछुर विनाशा कहने का मतलब हुआ, इसमें कवि मोहम्मद जायसी कहते हैं कि जब तक सुमेरु पर्वत को त्रिशूल से नष्ट नहीं किया गया, मतलब सुमेरु पर्वत जो है त्रिशूल से नष्ट किया गया, भगवान शिव ने उस सुमेरु पर्वत को त्रिशूल से नष्ट किया, तभी तो वो सोने की तरह बना, सोने की तरह चमक उठा। वह कंचनगिरी लाग आकाशा, वह कंचनगिरी लाग आकाशा करने का मतलब हुआ तब तक वो सोने का तरह नहीं हुआ। मतलब कि जब भगवान शिव ने त्रिशूल से उस सुमेरु पर्वत को नष्ट किया तभी तो वो सोने की तरह उठा। जब तक वो उस पर्वत को, सुमेरु पर्वत को नष्ट नहीं करते तब सोने का रंग नहीं होता, वो सोना नहीं बनता। अगली पंक्ति में कवि कहते हैं, जो लही घड़ी कलंक न परा, कार्य होई नहीं कंचन करा। जो लही घड़ी कलंक न परा, जो लही का मतलब हुआ कि जब तक घड़िया, घड़ी का मतलब यहाँ घड़िया हुआ, घड़िया इसे घड़ा भी कह सकते हैं। जब तक घड़िया, घड़िया का मतलब सोने गलाने वाला पात्र में सोना को गलाया नहीं जाता, यानी कि जब तक आप सोने को सोने के बर्तन में सोना को गलाएंगे नहीं तब तक वो कच्ची धातु सोना के समान नहीं होगा। कच्ची धातु यानी कि सोना जो है एक कच्ची धातु होता है, जब उसे गलाया जाता है, उसे बनाया जाता है, तब वो सोना बनता है। तो कहता है कंचन होई नाही कंचन करा, कंचन होई नाही कंचन करा, मतलब कि तब तक वो कच्ची धातु है जब तक वो गला नहीं है। गल जाने के बाद वो कच्ची धातु सोना नहीं होता। कच्ची धातु सोना नहीं होता कहने के मतलब वही जब तक सोना गलेगा। इस पंक्ति में कवि कहते हैं, एक नयन जस दर्पण और तेही निस्मल भाव, सब रूपवंत गही मुख जो वाही कई चाव। एक नयन जस दर्पण और तेही निस्मल भाव। कवि कहते हैं वे एक नयन के होते हुए भी दर्पण की तरह निर्मल और स्वच्छ है। कवि अपने बारे में कहते हैं कि मेरे एक नयन है, एक आंख है, फिर भी वो दर्पण की तरह निर्मल और स्वच्छ है। निर्मल मतलब कि साफ है, स्वच्छ है। यहाँ पे एक प्रश्न आता है, कवि ने अपनी व्याख्या किस चीज से मुकाबला की है? तो वो अपनी मुकाबला दर्पण से की है। दर्पण जो है यहाँ उन्हें प्रकट कर रहे हैं, दर्पण के बारे में व्याख्या कर रहे हैं कि दर्पण की तरह वो निर्मल और स्वच्छ भाव के हैं। अगली पंक्ति कहते हैं, जब रूपमंत गही मुख जुबाही कई चाहो, और उनकी इसी गुण की वजह से बड़े बड़े रूपवान लोग उनके चरण पकड़कर कुछ पाने की इच्छा के लिए उनके मुख की तरफ ताका करते हैं। कवि कहते हैं कि उनकी जो यही गुण है वो इतने निर्मल और स्वच्छ है, इसी गुण की वजह से बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े महान कवि भी रूपवान लोगों की उनके चरण पकड़ लेते हैं। malik muhammad jayasi जो है उनके चरण को पकड़ते हैं और उनसे कुछ पाने की, उनसे कुछ सीखने की, प्रेरणा लेने की उनके मुंह की तरफ ताका करते हैं, देखा करते हैं कि वो कितने गुणवान, कितने निर्मल है, कितने स्वच्छ है, कितने भावुक है। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम इससे आगे की कविता के बारे में बात करेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।